नमस्कार मित्रों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, यह देवता आपके घर के इस कोने में छिपे हुए हैं और आज से नहीं, पिछले 12 सालों से आपके घर की रक्षा कर रहे हैं, लेकिन आप अभी तक अनजान हैं। मित्रों, आखिर कौन वह देवता है और किस तरह से आपकी जीवन में खुशियों की सौगात ला रहे हैं, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। मित्रों, आप जानकर हैरान रह जाएंगे। बस आपसे इतनी सी विनती है कि इस वीडियो को बिल्कुल गुप्त तरीके से देखना। मित्रों, किसी के सामने आपको ढिंडोरा नहीं पीटना है। आने वाले तीन दिनों में, यानी कि दिनांक तेरह अप्रैल, चौदह अप्रैल और पंद्रह अप्रैल, जिंदगी का सबसे बड़ा खुलासा होने वाला है। सबसे पहले तो मित्रों, सिर्फ वही भक्त इस वीडियो को लाइक करें जो अपने माता-पिता से सच्चा प्यार करते हैं और कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य ही लिख दीजिएगा। मित्रों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कौन से शुभ समाचार आपको सुनने को मिलेंगे, कौन से संकेतों को आपको पहचानना है, मित्रों परिवार की परिस्थिति कैसी रहेगी, आपका व्यापार कैसा चलेगा, आपके दाम्पत्य जीवन में आपको कौन से सुख मिलेंगे, यही बात हम आपको बताएंगे। तो आइए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं आने वाले तीन दिनों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। तो मित्रों, इस वक्त ग्रह स्थितियां बहुत ही प्रतिकूल बनी हुई है। आपको तनिक भी चिंता लेने की जरूरत नहीं है। साथ ही मित्रों, इस बात का भी ध्यान रखिएगा कि समय का सही इस्तेमाल करना है। किसी के आगे आपको हाथ नहीं फैलाना है, क्योंकि मित्रों पैसा आपको एक स्थान से नहीं बल्कि अनेक स्थान से प्राप्त होगा। हर काम को लगन से करने की आपकी एक अलग ही प्रकार की ललक रहेगी और आपको बहुत बढ़िया नतीजे भी मिलेंगे। मित्रों, महिलाएं और लड़कियां खास तौर पर अपने व्यक्तित्व को निखारने में ध्यान देगी, लेकिन ध्यान रखिए कि आपकी पहचान आपके व्यक्तित्व से नहीं बल्कि आपके कर्मों से होगी। साथ ही मित्रों, महिलाओं को अपने क्षेत्र में वर्चस्व बनाए रखने की भी कोशिश करनी होगी।
मित्रों, लोगों से बातचीत करते वक्त आपको शब्दों का इस्तेमाल करने में सावधानी रखना है। कोई भी ऐसे शब्द बोलने से बचें जिससे मानहानि की स्थिति बने और किसी सामने वाले व्यक्ति के दिल को ठेस पहुंचे, क्योंकि मित्रों आपके बोलचाल के स्वभाव से ही आपकी पहचान होगी। यह बात अपने दिमाग में डाल लो और आपके सम्मान को ठेस पहुंच सकती है। किस काम को मित्रों आपको बता देते हैं कि पहले करना है, वह काम है लाभ से संबंधित बातों पर पहले अमल करें। और मित्रों, कुछ लोग हैं जो आपको गिराने की कोशिश कर रहे हैं, उनसे भी बचकर रहने की ज़रूरत है और किसी खास काम को लेकर सही जानकारी हासिल करना जरूरी है, क्योंकि बिना जानकारी के अगर आप उसमें कूदे तो आपको नुकसान हो सकता है और आर्थिक स्थिति बिल्कुल सामान्य रहेगी। निजी व्यवस्था के चलते आपके थोड़े से काम अधूरे रह सकते हैं और सरकारी नौकरी करने वालों को एक्स्ट्रा काम और जिम्मेदारी मिल सकती है। मित्रों, पूरे आत्मविश्वास के साथ आप काम कर लेंगे और पारिवारिक जीवन पूरी तरह से सामान्य रहेगा। एक्स्ट्रा मटेरियल अफेयर आपकी मुश्किलें बढ़ा सकते हैं। आपको इधर उधर मित्रों किसी से रिश्ता बनाने की जरूरत नहीं है। एक ही समय में अनेक समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है और अपनी क्षमता के कारण आप समस्याओं को सुलझाकर काम पर ध्यान दे पाएंगे। अधिकतर बातें आपके सामने स्पष्ट नजर आएगी, इस वजह से काम में आप आगे बढ़ पाएंगे और करियर से जुड़ा बड़ा निर्णय लेने से पहले जिम्मेदारियों को समझें और रिलेशनशिप से आप जो अपेक्षा रखते हैं उसे पूरा करने के लिए और वक्त देने की आवश्यकता है और रिलेशनशिप स्थिर होने से पहले जरूरी बातों को समझना है। मित्रों, सेहत में सुधार आ सकता है, फिर भी खान पान पर नियंत्रण रखने की सलाह आपको दी जाती है। मित्रों, धार्मिक और आध्यात्मिक गतिविधियों में आपकी बहुत बेहतरीन रुचि होगी। मानसिक और आध्यात्मिक सुख आपको प्राप्त होगा। अपनी महत्वपूर्ण चीज़ों को ठीक से रखने की सलाह आपको दी जाती है, क्योंकि उनके चोरी होने या खोने का भय बना हुआ है। मित्रों, व्यापार में नए अनुबंध मिल सकते हैं और दूसरों पर भरोसा करने के बजाय खुद पर भरोसा करें। पति पत्नी के बीच भावनात्मक संबंध मधुर होंगे और मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ रहने के लिए आपको व्यायाम पर ध्यान देने की कोशिश करनी होगी। मित्रों, घर में नज़दीकी रिश्तेदारों के आने जाने से घर का माहौल जो है बहुत व्यवस्थित रहेगा, घर में उत्साह का माहौल रहेगा। अपने घर में आपको डेली सुबह शाम नित्य पूजा पाठ करने की मित्रों जरूरत है। मित्रों, इस वक्त मनमुटाव जैसी स्थिति बन सकती है और यह मनमुटाव की स्थिति किसी गैर से नहीं बल्कि किसी अपने से बनेगी। साथ ही अब कई मामलों में धीरज और धैर्य भी रखना जरूरी है, क्योंकि मित्रों कभी-कभी ज़्यादा उत्साह में आकर आप अगर काम करेंगे तो काम बिगड़ सकता है। बातचीत में सही शब्दों का इस्तेमाल करें। गुस्से और जल्दबाजी से मित्रों काम बिगड़ सकते हैं। कारोबार में मेहनत का फायदा मिलेगा और प्रॉपर्टी के बिजनेस में महत्वपूर्ण डील हो सकती है। मित्रों, आपको ऑफिस में बहुत संजीदगी से काम करने की कोशिश करना है और पारिवारिक समस्या का सूझबूझ और ठंडे दिमाग से सुलझाएं। प्रेम संबंधों में मधुरता रहेगी। कमर दर्द और पेट की समस्या आपको हो सकती है और वात प्रकृति वाली चीज़ें ना खाएं, नहीं तो इससे पेट में आपके मित्रों समस्याएं उभर सकती है। किसी व्यक्ति के लिए बदले की भावना आपके मन में उत्पन्न हो सकती है। आप इतने छोटे इंसान नहीं हैं मित्रों, यह बात ध्यान रखिएगा कि किसी से बदला लेने की सोचें। मित्रों, इस व्यक्ति के द्वारा बोली गई बातों का जवाब देने की कोशिश आपके द्वारा की जाएगी, जिससे आपकी छवि खराब हो सकती है। तो जरूरी नहीं है कि हर बार बदला लिया जाए, कभी-कभी बदलना, स्वयं को बदलना भी जरूरी होता है। आपकी समस्याएं अन्य लोगों को समझना कठिन रहेगा। भावनात्मक बातों से खुद को थोड़ा दूर रखें। जो बातें आपके साथ गलत हुई है उन्हें सुधारना संभव हो सकता है और काम की जगह चल रही कंपटीशन की वजह से बेकार के बाद विवाद होने की संभावना है। मित्रों, पार्टनर की अपेक्षा आपकी अपेक्षा से अलग होने से एक दूसरे के लिए नकारात्मकता हो सकती है। साथ ही आप सभी को बता देते हैं मित्रों कि नए काम पर आपका ध्यान रहेगा, उसके सकारात्मक नतीजे भी मिलेंगे और अपने स्वभाव में सकारात्मक बदलाव लाएंगे, जिससे मित्रों, परिवार और रिश्तेदारों के बीच आपकी अच्छी इमेज बनी रहेगी। घर के किसी बुजुर्ग की सेहत को लेकर चिंता रहेगी और हॉस्पिटल के चक्कर लग सकते हैं। घर में ज़रा डिसिप्लिन रहने से पारिवारिक के लिए परेशानी हो सकती है, तो सोच समझकर निवेश करने की सलाह आपको दी जाती है। मित्रों, बिजनेस में चुनौतियों के बावजूद आपकी कोशिशों से काम होता रहेगा और काम करने के तरीकों में बदलाव की जरूरत है। ऑफिस में काम कम होने से नौकरी पेशा लोगों को राहत मिलेगी। साथ ही आप सभी को बता देते हैं मित्रों कि दाम्पत्य संबंधों में प्रेम रहेगा और विपरीत लिंगी वाले से व्यवहार में मर्यादा का ध्यान रखें। गैस और बदहजमी से आप परेशान हो सकते हैं, तो रूटीन व्यवस्थित रखें और प्रसन्नता महसूस होगी मित्रों आपको अपनी योजना के बारे में और जानकारी प्राप्त होने की वजह से आगे बढ़ना आपके लिए संभव हो सकता है। और जिस व्यक्ति के साथ बातचीत कम हुई है वह फिर से शुरू होगी, लेकिन इस बार जागरूकता रखने की आवश्यकता है। किसी भी निर्णय और अनुमान तक पहुंचने से पहले अपने विचारों को दोबारा परखना होगा। तो मित्रों, अब वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य ही कर दीजिएगा। कमेंट बॉक्स में गुरुदेव का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए हर हर महादेव अवश्य ही लिख दीजिएगा। और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी।